प्रविद्धाश वेल्कम तो दो बिंदाश चैनल उप दिस बंदाश जहां पर ये बंदाश आप से करेगा कुछ बिंदाश बाते आई होप आप सब लोग स्वस्त होंगे और मस्त होंगे और अपना वीकेंड जो है वो इंजोई कर रहे होंगे कल रात को मैंने एक ऐसी मूवी देखी जो मैं देखना तो नहीं चाहता था लेकिन रिव्यू के लिए मुझे देखना पड़ा तो मैंने वो मूवी देख ली है और उस मूवी का नाम है Mr. and Mrs. Mahi तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो यह मूवी जैसे कि अगर आपने ट्रेलर देखा वागा तो यह ट्रेलर में ही और इसलिए कुछ उसमें नया नहीं है यह मूवी है एक हस्बेंड वाइफ की और क्रिकेट उनकी लाइफ में क्या रोल प्ले करता है यह यहाँ पर दिखाया गया है यहाँ पर और भी एक रिलेशन है जो बहुत अच्छे से दिखाये गया है वो है फादर और संद का रिलेशन्शिप जो कुमूद, मिश्रा और राज़कुमार, राओ के वीच में दिखाये गया है और कैसे उनके बीच जो conflicts होते हैं वो यहाँ पे दिखाए गए हैं और ये एक movie का एहम पार्ट है मैं ये movie देखने में इंटरेस्टेड नहीं था क्योंकि उन्होंने trailer में movie reveal कर दिये आपको कुछ भी ऐसा surprising और कुछ भी ऐसा नया नहीं दिखेगा इवन आप trailer देखके भी story predict कर सकते हैं और सेम वो movie देखने के बाद भी आपको लगए है कि हर सीन आप जो है वो predict कर सकते थे दूसरा reason sports drama आप देखेंगे कि Bollywood में जब इनको कोई story नहीं मिलती है और जब इनके पास कुछ नया नहीं होता दिखाने के लिए या फिर कुछ creative नहीं होता इनके पास तो ये क्या करते हैं sports drama create करते हैं sports drama में ये कई बार real players की life के बारे में बताते हैं कई बार ये fictional characters के sports drama को लेके movie बनाते हैं और उसमें sports drama के लावा और भी मसाला add कर देते हैं जो कि मुझे लगता है कि ठीक बात नहीं है अगर आप sports movie बना रहे हैं तो पूरा उसको sports movie के तरह बनाईए उसमें आप emotional drama और वो सब मत घुसाइए और अगर आप एक emotional movie बना रहे हैं तो उसमें आपको sports घुसाने की जरूत नहीं है आपने देखा होगा कि Bollywood ने कई ऐसे sports movie बनाए जिनकी कहानी लगबग सिमिलर होती है या तो अगर वो real players पे भी based है तो आपको पता है कि end क्या होगा क्योंकि आपने obviously real players को खेलते हुए दिखा है अगर वो fictional characters भी होते हैं तो भी आपको पता है कि movie के ending कैसे होगी तो इसलिए मुझे ये sports drama ज्य अब भी OTT पे भी होगी तो मैं नहीं देखने में इंटरेस्टेट हूँ क्योंकि मुझे उस movie में कोई इंटरस्ट नहीं है second 83 movie जो आई थी कपिल देव के life पे वीज वह भी मैंने नहीं देखी है उसके जो शॉर्ट्स वगर आते हैं YouTube पे वही मैंने देखे है movie मैंने नहीं तो यहां पे जो जैसे इनों ने जो कहानी बनाई है कहीं कहीं जगे पे इनकी स्टोरी जो हो है एकदम connecting और realistic नहीं लगती है पहली बात जो लड़की माही है जिसका नाम महीमा है वो डॉक्टर है और वो जो है एक ऐसे लड़के से शादी करने के लिए रेडी हो जाती जिस इसके फादर की जो है स्पोर्ट की दुकान है जस्ट बिकोज क्योंकि उसको वह इंसान पसंद आ गया है या फिर उसको वह इंसान अच्छा लगता है पहली बात तो भाई यह कौन से जमाने की लड़की है जो डॉक्टर होते वे भी नॉन डॉक्टर इंसान से शादी कर द जहां पर मैंने देखा है कि अगर लरकी जो हे डॉक्टर है वो हमेशा अपने लिए ंसान शे शादी करने के ताहिरे जिसके पास जौब भी नहीं है तो भाई मतलब कूँछ सेंस? और उपर से जानवी कपूर, मैं उनकी एक्टिंग के बारे में बिलकुल भी कमेंड नहीं करूंगा क्योंकि एक्टिंग मुझे कुछ दिखाई ही नहीं देती है, बस हाँ उनका स्क्रीन प्रेजन्स कभी-कभी अच्छा लगता है, कभी-कभी वो क्यूट लगती है, लेकिन इन के बारे में, नो कमेंट्स इत्रूट को कर रहे हैं, छी तो राजकुमर राउ, जब है जब है यह एक तो राजकुमर राव को एक प्रिक्ट कर्व हिएो, जब हम के यह एक्ट अच्छा में आर्ण को पुछषिव हैं, तो से लोचलिय यह तो यह मूवी में कुछ भी इंट्रेस्टिंग नहीं लगा अगर एकदम ही बोर हो रहे हैं और आपके पास कुछ भी नहीं है इवन आप अगर कपल से आप जाके थोड़ा अच्छा टाइम करना चाहते हैं तो आप थेटर में जाके यह मूवी देख सकते हैं वन टाइम वाच है लेकिन मुझे वह वन टाइम भी वर्थ नहीं लगता मुझे ऐसा लगता है कि अगर यह मूवी ओटीटी पे भी आएगी तो मैं नहीं देखूंगा और मैं यह मूवी स्किप करूंगा और मैं एक बात आप से शेयर करना चाहता हूं कि ऐसी मूवी का हाइप कैसे क्रियेट ह जिन मूवी में कुछ नया नहीं होता जिन मूवी के स्टोडी वही Ю prohibited हुती है तो इन मूवी का हेप कैसे क्रियेट होताय इन मूवी का हाइप क्रियेट होता ऐसे रिवीवर्स की वजए से यहां पर यह दिधा अपने थम झा स्ब्न धर्टन में ऐसा डा क्षपिमेस बोली ऐसे तैफलियं डॉल्टैन को एक्षी मोऑन अच्छे पफॉल्वर रसे टो यह अपने तैगलन ze याप बॉली वॉड लॉट्री अब हम नें गत भी कोई अच्छी चलक्यी ज़से कंतारा जब चली थी तो बॉलिवूड बरबाद ऐसे टेग लाइन्स डालते हैं आपका ध्यान किचने के लिए और आप ध्यान किचे-किचे चले जाते हैं और भले वो मुवी कितनी भी घटिया हो जैसे बहुत सारी घटिया मुवी आई थी अभी रिसेटली आदी पुरुष अपने हिसाब से आपको जो मुवी ठीक लगे देखने थी लिए Milky लिए जो रिविव यसाफित मिअन्स ओंका आप मोवी देखना कर सकते हैं इससे बेटर कि अगर आप पैरेंट्स है और आपके बच्चे हैं आप उनको छोटा भी मूवी जो है वो रिलीज हुई है वो दिखाने ले जाएगे और I would say कि एक हॉरर कॉमेडी मूवी रिलीज हुई है साउथ की हिंदी डब्ड वर्जन है अरन मलाई 4 करके आप वो देख स लेकिन इससे जादा नहीं और मैं बोलूँगा कि अगर आप अवाइड कर सकते तो अवाइड करिये 99 रुपीज की टिकेट्स हैं तो आप अगर देखना चाहते हैं तो देखिजिए इट्स अप टू यू लेकिन मुझे देखने के बाद कमेंड में ज़रूर बताईएगा क अगर आपको यह मूवी बहुत अच्छी लगी तो भी बताईएगा और आपको लगाए कि यह मूवी आवाइड कर सकते थे तो भी मुझे बताईगा तो यही था आज के वीडियो में अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक लिए टेक केर